तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हम लोग पिछले वीडियो में जाने थे लेक्चर नंबर 21 में SERVICE CONNECTION के बारे में। SERVICE CONNECTION होता क्या है इसके बारे में आपको मैं पूरी चीज़ों को मैं समझाया था, जिसमें मैं आप लोग को बता दूं फिर से कि मैं क्या-क्या समझाया था। तो सेवा संयोजन क्या होता है इसके बारे में बताया था। फिर ये कितने प्रकार के से हम करते हैं सेवा संयोजन, उसके, उसको भी मैं समझाया था, जैसे कि प्रदाय यानी फीडर के आधार पर, और फिर इसके बाद फिर, फिर मतलब फीडर वोल्टता के आधार पर, फिर क्या है कला संख्या के आधार पर, और फिर संस्थापन विधि के आधार पर, ठीक है। इसमें कुछ विधियाँ थी उन सबको, फिर भूमिगत सेवा संयोजन के आधार पर, ठीक है। फिर एक उसके साथ साथ में एक सवाल को भी सॉल्व कराया था, ठीक है। तो ये सारे सारी चीज़ें हम लोग आप हम पढ़ चुके थे। आज हम लोग पढ़ेंगे SERVICE CONNECTION ही, लेकिन SERVICE CONNECTION का मैं दूसरा टाइप का क्वेश्चन आज, आज सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। तो देखिए ये इसमें क्वेश्चन जो है कितने प्रकार के आपके आएंगे, ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि जीरो पर ये क्या ऊर्ध्वाधर ब्रैकेट प्रारूपी आएंगे, क्षैतिज ब्रैकेट प्रारूपी आएंगे, आई रैग बोल्ट प्रारूपी आएंगे, जीआई पाइप प्रारूपी आएंगे, भूमिगत सेवा संयोजन के आधार पर भी आएंगे। मतलब आप देखें, देखें हम लोग गिन सके तो एक दो तीन चार और इसके बाद ऊपर पाँच, पाँच टाइप के आपके के पेपर में क्वेश्चन आएंगे। तो मैं तो देखा जाए तो आप लोग सोच रहे होंगे कि आपके मन में तो कभी-कभी आया ही होगा आप लोग को कि सर मतलब ऐसा कोई हमको नियम मिल जाए, हाँ आकाशवाणी हो जाए, जिससे कि हम एक ही चीज़ को पढ़ ले और सारे क्वेश्चन में वही उत्तर लिख के चले आए, कितना अच्छा होता, ठीक ना। तो हम इस वीडियो में आपको कुछ ऐसा ही बताने वाला हूँ कि एक ही चीज़ पढ़िए और वो पढ़ने के बाद आप सारे क्वेश्चन में वही चीज़ लिख के आइए आप, कोई चेंजिंग नहीं है, बस एक जगह चेंजिंग होगी, वह अंडरग्राउंड जब पढ़ेंगे हम उसके लिए चेंज करेंगे। ओवरहेड में जितनी भी चीज़ें आपको ये, ये पांच चीज़ें दिखेंगे, हैं, ये पांच प्रकार के आपके जो वायरिंग दिखेंगे, ये पांचों प्रकार की वायरिंग है, ये आपको कोई तकलीफ नहीं देने वाली है, बात है ना। इन सभी पांचों क्वेश्चन में आप एक ही तरीके से सब कुछ लिख के आइएगा, ठीक है ना। इस वीडियो में मैं ऐसे ही कुछ बताऊंगा कि जिससे सारे मतलब सारे मतलब एक, एक क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए तो मान लीजिए कि आपको सारे क्वेश्चन आ गए, ठीक ना। तो मैं ऐसा ही मैं आप बताने वाला हूँ। तो इस चीज़ को मैं आप लोग को फिर से रिवाइज करवा दे रहा हूँ कि आप लोग इसको रिवाइज करिए कि देखिए सीरो परी जब हमारा लाइन होगा, सीरो परी लाइन होगा तो सी, सीरो परी सेवा संयोजन कितना पर होता है, ये देखिए 20 किलोवाट तक होता है हमारा सीरो परी सेवा संयोजन, और 20 किलोवाट से ऊपर पर जो हम करते हैं वह हम कर, अंडरग्राउंड करते हैं।
क्लियर बात समझ आ चुकी होगी, ये आपको याद हो गया होगा दोबारा, यदि भूल गए होंगे तो आप लोग को याद हो गया होगा। जो बच्चे नए आए हैं वो लेक्चर नंबर 21 ए देख लें, आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो आप अभी तक नहीं देख पाए हैं नए बच्चे कोई, तो जा कर के पहले आप लोग 21 ए को मतलब 21 ए लेक्चर नंबर आप देखिए प्लेलिस्ट में जा कर के, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं दे दूंगा, ठीक है, वहाँ से भी जा सकते हैं, नहीं तो आप चैनल पर जा कर के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, ठीक है। तो ये बातें आपको क्लियर हो गई, हम ये मान के चल रहे हैं, ठीक है। ये ये बातें आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर 20 किलो वाट तक रहेगा तो हम जीरो पर ही मतलब ओवरहेड लाइन हम लेके जाएंगे SERVICE connection के लिए, और 20 किलो वाट से ऊपर है तो हम क्या करेंगे, अंडरग्राउंड केबल लेके जाएंगे SERVICE connection के लिए। ये बात दिमाग में भर चुकी होगी, ठीक है। आपको विशेष मुख्य रूप से विशेष ध्यान इसी पर देने हैं। ये किलोमीटर घटता बढ़ता रहता है, इससे इससे ये हमेशा वेरी करता है, इसलिए हम इस पर विचार नहीं करेंगे। क्लियर बात भाई? तो हमें विचार किस पर करना है, बस ये वाटेज पर देखिएगा, ठीक है। तो ये याद हो गया आपको। दूसरी चीज़ें देखा जाए कि ऊर्ध्वाधर ब्रैकेट प्रारूपी, देखिए मैं आपको याद याद धरा रहा हूँ फिर से बस, ठीक है ना। ऊर्ध्वाधर ब्रैकेट प्रारूपी ये किसके लिए करते हैं, जब एक मंजिला मकान होता है तब के लिए करते हैं। इसमें जो क्या होता है कि जो ब्रैकेट होता है, ब्रैकेट से मीटर मीटर बोर्ड जो होता है वहाँ तक की दूरी हम 10 मीटर लेते हैं, और क्षैतिज प्रारूपी में हम क्या होता है, जो ब्रैकेट होता है ब्रैकेट से लेकर के मीटर बोर्ड तक की हम 12 मीटर लेते हैं। देखिए यही चीज़ मैं आपको आज मैं बताऊंगा, ध्यान सम, ध्यान समझिएगा, ये 10 और 12 क्यों लिखा गया है, कहाँ से लिखा गया है, तो वही चीज़ मैं आपको समझाने वाला हूँ आज, ठीक है। तो ये इस चीज़ को समझिएगा। तो एक मंजिला ऊर्ध्वाधर, दुई मंजिला क्षैतिज, ठीक है, दुई मंजिला में क्षैतिज होगा। और एक फेज या सिंगल फेज यदि यूज करना है तो आई रैक बोल्ट हम लोग यूज कर सकते हैं। और फिर इसके बाद जी आई प्रारूपी है तो 20 किलो वाट तक हम लोग यूज कर सकते हैं, मैक्सिमम 20 किलो वाट तक, ठीक है। बस में ही बस इतनी बातें आपको ध्यान देनी है और कुछ भी नहीं ध्यान देनी है आपको, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं आपको रिवाइज कराता हूँ कि एक मंजिला रहेगा तो क्या होगा, आप साथ साथ बोलिए, ऊर्ध्वाधर प्रारूपी। दो मंजिला मकान है तो हम कौन सा करेंगे, क्षैतिज प्रारूपी। और यदि एक मतलब सिंगल फेज या थ्री फेज है तो क्या करेंगे वहाँ पर, तो यहाँ पर कर, क्या करेंगे, आई रैक बोल्ट टाइप प्रयोग कर लेंगे। और फिर जीआई वाला कब प्रयोग करेंगे हम, 20 किलो वाट तक रहेगा तब प्रयोग करेंगे। तो ये बातें सबको क्लियर हो गई होगी। अब देखिएगा ये 10 और ये बा, ये पन, क्या 12 के बारे में मैं आपको समझाने वाला हूँ। यहाँ ये 15 जो है इसके बारे में भी मैं समझाऊंगा, ठीक है ना। तो चलिए आइए देखते हैं आगे। तो देखिए इस चीज़ को मैं आपको दिखा दूँ एक बार, तो समझने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा आपको सभी के बारे में। ये देखिए आपको जो दिखाया गया वहाँ पर वो चीज़ देखिए यहाँ दिखाया गया है एकल के लिए, मतलब I rack bolt type single single phase जो है, सिंगल फेज जो है ये आई रैक बोल्ट टाइप का यहाँ पर बनाया गया है। ये देखिए आपका मकान है, मकान में आई, आई रैक बोल्ट इसमें डाल दिया गया है और ये यहाँ पर जो निकला होता है, हाँ, इस आकार का ये आई रैक बोल्ट बाय टाइप इसके, इसके अंदर चला जाता है। तो इसी में क्या हुआ है, लियाकर कंडक्टर को ये बांध दिया गया है, इसी में कंडक्टर को बांध दिया गया, यहाँ पर कंडक्टर को यहाँ बांध दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर लूप गार्ड लगा दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए क्या है, एरियल फ्यूज लगा करके और यहाँ से कनेक्शन को जहाँ मीटर बोर्ड तक चला गया है, है कि नहीं? ये बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। ये, ये हुई यहाँ की बातें। अब देखिए दूसरी चीज़ आप, आप देखेंगे तो यहाँ पर देख लीजिए आपका क्या है, तीन के लिए, मतलब तीन फेज के लिए होगा, हाँ तीन फेज के लिए ये कनेक्शन था, ठीक है। और इसके बाद क्या था यहाँ पर, यहाँ पर देख, देख लीजिए अंडरग्राउंड के लिए आपका ये था, अंडरग्राउंड के लिए ये आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, ठीक है। ये था आपका, आपको अंडरग्राउंड के लिए था फिगर। आपको फिगर ही याद करने हैं, कुछ नहीं याद करने हैं आपको, सारे फिगर सबके फिगर ही याद करने हैं आपको, ठीक ना। ये देखिए क्या है, आपको फिगर में दिख रहा होगा, ये क्षैतिज प्रारूपी है। कैसा ये है, क्षैतिज प्रारूपी, ये आपका क्षैतिज प्रारूपी है, ठीक है। ये देखिए मकान आपका है, ये आपका मकान हो गया, ये आपका क्षैतिज, क्षैतिज रूप में ये ब्रैकेट लगा आपका, और ये आपका एक ब्रैकेट यहाँ लगा है, और ये सिंगल फेज सप्लाई के लिए लगाया गया है, सिंगल फेज सप्लाई के लिए लगाया गया है। क्लियर बात समझ आ रही है ना? तो इस, इस हिसाब से आप लोग देख, देख, देखते रहिएगा। तो ठीक है। और इसके बाद देख लीजिए आप एक फिगर और होगा, ये है जीआई प्रारूपी। ये क्या है, जीआई प्रारूपी। ये इसकी जो हाइट होती है कितनी होती है, ये पंद्रह होती है। और इसके जो पीछे वाला भी जस्ट दिखाए थे, इसकी मतलब इसकी डिस्टेंस कितना लेते हैं, बारह लेते हैं, ठीक ना। कहाँ से बारह, मान लीजिए यहाँ मीटर बोर्ड है तो यहाँ से ये ब्रैकेट है, ब्रैकेट से यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी कितना लेंगे हम, बारह लेंगे। और इसमें कितना लेंगे हम, तो देखिए यहाँ से, तो यहाँ से यहाँ तक बारह हो गया, यहाँ से यहाँ तक बारह हो गया, लेकिन देखिए ये ऊपर से आता है तो ये तीन मीटर ऊपर बढ़ जाता है, तो बारह तीन पंद्रह मीटर लेते हैं यहाँ पर। यहाँ कितना लेते हैं हम, पंद्रह मीटर, यानी ये इस ब्रैकेट से मीटर बोर्ड तक की दूरी, ठीक है। और इसके बारे में देखें हम लोग, ठीक है। ये देखो ऊर्ध्वार, ये ऊर्ध्वाधर प्रारूपी जो यदि हमारा हमारा रहेगा तब तो उस समय कितना लेंगे हम, दस लेंगे। ये डायरेक्ट सीधे मीटर बोर्ड में चला जाता है यहाँ पर, ठीक है, यह दस मीटर। तो आपको याद हो गया होगा ऊर्ध्वाधर प्रारूपी में ये हम दस मीटर लेते हैं और फिर ठीक है यहाँ पर हम पंद्रह मीटर लेते हैं, ठीक है, जो ऋतु सह केबल होते हैं यहाँ पर हम, यहाँ पर हम बारह लेते हैं, बारह मीटर लेते हैं और यहाँ पर भी हम बारह मीटर लेंगे, ठीक है। तो ये, ये बातें हैं, तो सारी बातें यहाँ पर आपको समझ में आई होगी, ठीक है ना। अब आते हैं हम लोग मेन सवाल पर, तो ठीक है, तो मेन सवाल पर आते हैं हम लोग, जो आज हम लोग पढ़ेंगे उस सवाल के बारे में हम लोग देखें तो उस सवाल के बारे में देखिए, ये देख दिया गया है, एक दो मंजिला भवन वाला उपभोक्ता अपनी दुकान व निवास हेतु 10 किलोवाट का तीन कली सेवा संयोजन चाहता है, तो 35 मीटर की दूरी पर स्थित वितरण पोल से सेवा संयोजन प्रदान करने हेतु लागत की गणना कीजिए। तो आप तो फिगर देख और क्वेश्चन तो पढ़ ही लिए होंगे, क्वेश्चन पढ़ के आपको समझ में आ गया होगा कि दिया क्या क्या है। एक भवन दिया है दो मंजिला, है नहीं, और एक मतलब वाटेज दिया है दस किलो वाट, है नहीं, दस किलो वाट। और क्या करना है, तीन फेज, तीन फेज मतलब कनेक्शन करना है, तीन फेज तीन तार वाला, तो चार तार का कनेक्शन करना है। इसमें चार तार लिखा नहीं है तो आप अपने से कर सकते हैं या फिर तीन फेज तीन तार का ही कर सकते हैं, इसमें कुछ नहीं बोला तो आप जो मन करना है वो कर लीजिए। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या दिया गया है, पैंतीस मीटर, पैंतीस मीटर दूरी एक वितरण पोल है, ठीक है, जहाँ SERVICE connection लाना है, ठीक है। तो कितने पॉइंट मिला आपको, एक पॉइंट, ये दो पॉइंट, एक तीन पॉइंट, एक चार पॉइंट, एक पाँच पॉइंट, ये आपको पाँच पॉइंट मिले। तो देखिए ये आपको जो दिया गया है यही पाँच पॉइंट आपको दिया गया होगा। ये देखिए, ये देखिए आपके पाँच पॉइंट दिख रहा होगा। तो पहला पॉइंट उपभोक्ता क्या था, दो मंजिला का मकान था, और फिर इसके बाद वितरण पोल से उपभोक्ता के मीटर बोर्ड तक की दूरी कितनी थी, कितनी थी, पैंतीस मीटर थी। कितनी थी, पैंतीस मीटर थी। और कहाँ था, उपभोक्ता, उपभोक्ता को दस किलोवाट थ्री फेज की सप्लाई चाहिए, ये तो पता है, उसमें भी दिया है। और फिर उसका कुल सामान व मूल्य क्या है, मूल्य को ज्ञात करना है, ज्ञात करने के लिए बोला गया इसमें। और प्रकाश पंखा परिपथ कितना वाट का देना है, दस किलो वाट का देना है। प्रकाश पंखा परिपथ कितने किलो वाट की है, दस किलो वाट की है। ये बात समझ में आ गई आप लोग को। तो दस किलो वाट की है, तो यहाँ से आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी, ठीक है। तो जब सारी चीज़ें यहाँ से क्लियर हो चुकी होंगी तो दस किलो वाट बात को समझिएगा, एक की मतलब तीन हज़ार वाट का आपका कितना होता है, एक सर्किट होती है। ये बात समझ में आ रही है आपको? तीन हज़ार वाट का एक सर्किट, तो यहाँ से देखा जाए तो कुल कितने कितने सर्किट बनेंगे? तीन, चार, चार सर्किट बनेंगे आपको। आपको कितने सर्किट बनेंगे? चार सर्किट, तीन तिरी के नौ, एक दस, है ना? तो तीन तरीके नौ एक दस, तो तीन और एक चार, चार सर्किट बनेंगे आपका। ये चार सर्किट आपको देखिए, सर्किट की संख्या निकालना मैं आपको बताया हूँ, सर्किट की संख्या को निकालना मैं आपको समझा दिया हूँ, <clears throat> ठीक है। यदि पावर सर्किट है तो तीन हज़ार जो होता है, तीन हज़ार वाट एक किलो मतलब एक सर्किट के लिए निर्धारित होता है। इसी तरह तो एक सर्किट यहाँ से बन जाएगा, फिर तीन हज़ार तो कितना हो जाएगा, दो सर्किट, फिर तीन हज़ार, फिर दो सर्किट मतलब तीसरी सर्किट, फिर तीन हज़ार, फिर चौथी सर्किट। तो तीन तीन छः, तीन तरीके नौ, और यहाँ पर लास्ट वाला सर्किट में एक ही मतलब कितना, एक हज़ार वाट आएगा। तो इस हिसाब का आपको आपको समझ आया कि चार सर्किटें बनेंगे। तो चार सर्किट होगा तो चार हमारा क्या होगा यहाँ पर, कटआउट होंगे। कटआउट कितने होंगे हमारे, चार होंगे, और चार फ्यूज फ्यूज बोर्ड भी होगा, ठीक ना। तो ये सामान आपको या, याद करने में आसानी होगी जो मैं बता रहा हूँ अभी आपको, ठीक ना। तो यहाँ से आपको जो दिया है वो तो लिखने आ गया होगा, हम ये उम्मीद करते हैं आपको जो दिया है ये चीज़ें आपको लिखने आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए देखिए ये वीडियो तो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, बट देखा जाए तो देखा जाए तो फिर इसके बाद हम क्या करते हैं, इस वीडियो को इतना ही देख लेते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देख लेते हैं, मतलब इसके मतलब ये जो सवाल है इस सवाल को पूरी फुल्ली कॉन्सेप्ट के साथ देख लेते हैं, तो अच्छा रहेगा आप लोग के लिए भी। जैसे छोटा सा वीडियो हो तो इसको इसको आप समझना आपको आसान रहेगा, ठीक है। तो थोड़ा बड़ा वीडियो हो, यदि हो गया तो थोड़ा सा सिस्टम में थोड़ा आपकी दिक्कत हो सकती है, इसलिए मैं सोच सोच रहा हूँ कि इस वीडियो को, हाँ मतलब इस सवाल क्वेश्चन नंबर दो को एक वीडियो में ही ख़त्म कर दें, ठीक है। तो ये आपको मैं जो कॉन्सेप्ट दिया वो कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया, और उस कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट में क्या था, मेन हमको मुद्दा बताना ये था कि आपको, ठीक है, आपको क्या या, या, याद करने हैं, फिगर याद करने हैं हर चीज़ के, जितने पांचों टाइप के बताएं, पांचों टाइप के मैं फिगर भी दिखाया आपको, वही पांचों टाइप के फिगर को आपको बस याद करना है और कुछ भी नहीं करना है, बस फिगर याद कर लिए। अब मैं इस सवाल को क्वेश्चन नंबर दो को मैं करवा रहा हूँ, सॉल्व कराऊंगा, इसमें आप देखिएगा आपको मैं सारी चीज़ें सारी चीज़ें एक इस मतलब आप कुल मिलाकर देखा जाए तो आप केवल इसी क्वेश्चन को आप याद कर लीजिए और सारे क्वेश्चन में लिख के आइएगा इसी को, ठीक है। बस फिगर चेंज करते रहिएगा। हाँ, फिगर कैसे चेंज करना है ये अभी मैं बताया आपको कि 20 किलोवाट तक है तो ओवरहेड करेंगे हम, और ओवरहेड में हम लोग कौन सा करेंगे, एक मंजिला दो मंजिला के आधार पर और सिंगल फेज और थ्री फेज के आधार पर हम बांटे हैं। तो एक मंजिला के लिए हम लोग छः मतलब ऊर्ध्वाधर वाला यूज करते हैं और दो मंजिला के लिए हम क्षैतिज यूज करते हैं। और आई आई बोल्ट क्लैम्प टाइप होता है तो हम उसको किसमें यूज करते हैं, आई बोल्ट क्लैम्प टाइप में हम लोग क्या कैसे होता है तो हम लोग सिंगल फेज और थ्री फेज यूज कर लेते हैं। और क्या होता है, जी आई पाइप टाइप एक होता है तो उसको हम 20 किलो वाट तक यूज करते हैं मैक्सिमम, ठीक है। और सब में हम डिस्टेंस भी बताए थे कि जो सर्विस मेंस होता है और मीटर बोर्ड तक की जो बीच की दूरी होती ला, लाते हैं तो क्षैतिज वाले ऊर्ध्वाधर वाले में 10 मीटर और क्षैतिज वाले में 12 मीटर और जीआई पाइप वाले में 15 मीटर लेते हैं। बस यही तीन, तीन, तीन टाइप का आप पढ़िए, आपको इतना ही में आपका फंस जाएगा, ठीक है। और यदि दूसरा भी देता है तो आपको फिगर केवल या, फिगर आपको याद ही करना है। फिगर एक बार बस याद करिएगा, और फिगर याद करना बहुत कठिन नहीं है, एक बार बनाएंगे और सारी बातें उसमें सब में आ जाएगा। अब कहिए तो मैं आपको फिगर को याद करना भी मैं समझा दूंगा कि फिगर को कैसे याद करते हैं, ठीक है। तो चलो चलिए इसमें इस वीडियो को यहाँ तक ही देखते हैं। नेक्स्ट वीडियो मतलब <clears throat> इस, इस सवाल के फुल्ली कंसेप्ट को नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखते हैं, ठीक है। किसी को आपत्ति है इसके लिए तो थोड़ा सा बताइएगा, नहीं तो फिर कोई बात नहीं, आप नेक्स्ट वीडियो में देखिए, मैं इसको फुल्ली कॉन्सेप्ट दूंगा। आपको को, आपके पास कोई कैरी नहीं बचेगा कि सर इसके अलावा मैं क्या करूँ, इसके अलावा मैं क्या करूँ, इतना दिया है तो मैं क्या करूँ, कोई आपके पास एक्सक्यूज नहीं बचेगा, ठीक है। तो आइए नेक्स्ट वीडियो को हम लोग चलते हैं ने-, नेक्स्ट वीडियो की तरफ, ठीक है। तो आज मतलब इस वीडियो के लिए इतना ही, आज, आज आपको दोनों वीडियो देंगे, ठीक है। ये वीडियो तो मिलेगा ही मिलेगा, जस्ट इसका अगला वीडियो भी आज ही आपको अपलोड कर देंगे साथ ही साथ, ठीक है। तो दोनों साथ साथ देखिएगा, दोनों साथ देखेंगे तभी आपको पूरी चीज़ें समझ में आ पाएंगी, ठीक है। तो आइए चलते हैं, ठीक है। आज के लिए मतलब सॉरी इस वीडियो के लिए इतना ही, thank you, ठीक है। मिलते हैं तुरंत नेक्स्ट वीडियो में, आइए पाँच मिनट बाद, ठीक है।